ही अब्रीवन गुड मॉर्निंग कैसे आप सब एक्चिली आप्टनोन हो गया है तो अभी दिन के बच रहे हैं और जस्ट अभी मैं बस नहाई हूं और आज थोड़ा सा लेट में हुआ है नहाना धोना क्योंकि सुबह से थोड़ा मुझे बाहर का काम था था तो बस मानोगे बस अभी जिस्ट खाना वाना बनाया है तो थोड़ा से आरव के सोना और के चैनल वीडियो के एडिटिंग की है मैंने थोड़ा अभी तो आप लोग देखने ना चैनल को सब्सक्राइब कर लेना आली आरव नाम से है चैनल और अभी खाना वाना खांगे तो मुझे एक आप लोग के साथ मुझे एक बहुत इंपॉर्टन चीज़ शेयर करनी है तो अभी जिस्ट लॉंच करने के बाद और मैं में क्यों आपको तोड़े देर में और आजकल क्लाइंट भी बहुत ज्यादा परिशान हो रहे हैं क्योंकि एक गम से मैंने वहां से पालग खाली कर दिया और यहां सिफ्ट हो गई तो फिर यहां पर अभी काम चली रहा था हमारा जो फर्ष्ट लोर का है वहां का तो इस वज़े से मैंने भी कोई बोड बोड भी नहीं लगाया और तो लोग बहुत परिशान हो रहे हैं डेली कोई नो कोई आ रहा है और बोड आएगी हमें बड़ी प्राब्लम हो रही है तो शेर करते हैं आपकों के साथ मिलती हूं जो गाइस टैंप में सबसे बड़ी प्राब्लम पिछले एक महीने से और मुझे पता ही नहीं है तो मैं आप लोग साथ शेर करूंगे तो देर में चलिए मिलती हैं तो गाईस यह मेरी क्लाइंट एक्चुली जब मैंने सिफ्ट किया ना तो ये एक पर ऐसी देखने के लिए आई थी कि कितने दूर सिफ्ट हुए हैं कहां पर सिफ्ट हुए हैं ताकि इनको जब सर्विस लेनी हो तो तब इनको ढूंदना ना पड़े तो देख सकते हो इन्हों ने अपने हेयर ने इस ट्रै बढ़ा रखी है तो इनको मतलब लेजर लेयर में इनको चीए और काफी स्टाइलिस हैं तो इनको ना ओपन हेयर से रखने होते हैं तो बहुत अच्छी हैं बाइनेचर और काफी अच्छा लगता है जब लोग आपके काम को पसंद करते हैं एंड इतना दूर से अपने चोड़के 34 पालर की ही होती है बट कई लोग होते हैं कि उनको जहां करवाना होता है वो वहीं करवाते हैं तो आजकल ऐसा हो रहा है मेरे साथ की लोग मतलब कई बार ऐसे हो रहे हैं कि लोग ना एक दोबार ढूंड के वापस जा रहे हैं तो मुझे बिलकुल अच्छा नह लग रहा कि लोग मतलब ऐसे इतना परिशान हो रहे हैं तो मैं कोशिस करूँगी जल्दी मैं जो है अपना बोर्ड बोर्ड लगाऊं तो थोड़ा सा मतलब हमारे यहां पर काम चल रहा था इस वज़े से मैं नहीं लगा पारी थी तो तो इनको लेयर हेर कट करवाना है और देख सकते हो सेंटर पार्टिशन मैंने लिया है और पते क्या होता है कि देखो हेर कट तो सब कर लेते हैं मोशली हमारे यहां पर क्या होता है कि नॉमली लोग क्या करते हैं कि मालो लेजर करना है यह स्टैप हेर कट करना है तो बहुत से पालर वाले ऐसा कर देते ना स्टेप का नाम सुनके उनको बस बाल उड़ाने है तो वो चीज लोगों को पसंद नहीं आती और मेरा जो है रूल है वो यही है कि मुझे बस हेर कट से मतलब है ठीक है मुझे यह मतलब नहीं है कि क्लाइंट के बाल कितने गिर रहे है कितने जा रहे है तो मैं हमीशा एक अच्छा हेर कट देने में बिलीव करती हूँ ना कि किसी की हेर ग्रोथ को खराब करने में इसी की हेर लेंद को उड़ाने में एक्चलि लोग यही वर्ड का यूज करते हैं यहां पर लोग ऐसे बोलते हैं यहां पर लोग ऐसे बोलते हैं उसने तो मेरे बाल उड़ा दिये तो ऐसा बिल्कुल भी मत कीजिए अगर आपको अच्छा हेर कट नहीं आता तो आप इतना कर सकते हो कि पहले ग्रोथ बिल्कुल कम ना करें लैंट बिल्कुल कम ना करें तो हमेशा हमें बताती कि पहले आपने क्लाइंट को पूछ लो कि उनको लैंट कितनी चाहिए जितनी उनको लैंट चाहिए माल लो उनको आदा इंच कम करवानी है उनने एक इंच कम करवानी है तो आप पहले आदा इंच काटो बागी आदा इंच आप अपने ले ऑप्शनल रखो ठीक है ताकि जब उनको ये लगे कि थोड़ा से और काट दो उसके बाद काटना ठीक है तो बहुत से लोग ऐसे होते हैं बहुत से क्लाइंट ऐसे होते हैं कि उनको लेंट थोड़ा से छोटी करनी होती है तो सड़नली इन अब क्लाइंट से पूछ होगे तो इस से आप छोटे नहीं हो जाओगे यैस लोगो आता है अपको कुछ侑 नहीं लुक्त कैसे हैं इस टइकी हुटा और इस ट्वर्द मेरे घर का समान इस तो आप इस टाइम पाई कि beleदte Search तो उसके लिए मुझे मार्केट जाना पड़ेगा और मार्केट से वाली सीजर लेकर आऊंगी यह देख सकते हैं आप मैं कितनी चोटी सीजर से कर रहे हूं तो मुझे खुद अच्छा नहीं लग रहा है इससे करते हुए हैं इतने बाल कटनी रहे हैं बट भी मैं कर ले रही हूं क्या कर रहा पड़ता है ऐसे स्चेशन में तो हेर ड्राइ मैंने कर दिये अच्छा बहुत सा टाइम क्या होता है जब हम सपोस्ट कुछ काम करते हैं मेकप करते हैं या कुछ भी काम करते तो बहुत टाइम ऐसे होते कि हमारे जो कंप्लेट टूल्स होते हैं वह हमारे पास नहीं होते तो हमें थोड़ा ऐसी काम चलाना अच्छा मैं इस सीजर से काम चला रही तो इसका मतलब यह बिल्कुल भी नहीं है कि मेरा हेरकट खराब हो रहा है मेरा हेरकट प्रॉपर वैसे ही हो रहा है वड़ थोड़ा टाइम लग रहा है तो इनकी थ्रेडिंग थी एंड हेरकट का जो फुल टुटोरियल है वह आपको पता है कि टुटोरियल में सारे सोना मेक और वाला जो मेरा में चैनल है वहां पड़ देती हूं तो चलिए मिलते हैं आपको अगले व्लॉग में तब तक कि लिएक शिर इन सुस्क्राइब प्लीज कि अधिता शब तक कि अधिता हैं